नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में डिस्स करने वाले हैं हिमाचल परदेश की जो वेकेंस ही है वो आप लोगों ने कलकी डेट के अंदर देख लियोगी उसकी डिटेल के साथ आप लोगों को यहाँ पर हम बताने वाला हूं क्योंकि डिटेल इसका डालता रहता हूं थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूं Community Health Officer, Staff Nurse, Female Health Worker और Laboratory Technician की वेकेंसी है ठीक है जिसकी लास्ट डेट क्या रहेगी दो अक्टूबर है उससे पहले पहले आप लोगों को इनके जो फोर्म है वो अप्लाई कर लेने हैं हालां कि मैंने कई बार इ यूज डालता रहता है था मैं ठीक है जैसे ही कल इसकी वेकेंसी की इनफोर्मेशन आई आप लोगों के साथ सेर की है और अभी पीडिया भी मैंने गुरूप के अंदर डाल भीती थी तो अब काफी मैसेज इसके रिकार्ड आ रहे थे आप लोगों की जो डाउट है वो यह इस्यू नहीं चीज का बीएससी नर्सिंग वाले और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले ही इसके अंदर पहली कंडिशन तो यह है दूसरी कंडिशन इसके अंदर क्या दे दी जो रजिस्ट्रेशन है आपका वो हिमाचल परदेश का ही होना चाहिए फोर्म जो खास इस्यू और एक और है वो भी आप लोगों को बता देता हूँ यहां पे इन्होंने क्या कंडिशन रख दी है कि आपकी जो टैंथ प्लस टू है वो हिमाचल परदेश के अंदर उसका स्कूल होना चाहिए ठीक है या तो हिमाचल परदेश के अंदर उसका स्कूल होन चाहिए तब ही आप लोग इलिजिबल हो मतलब यही है कि जो सिरफ हिमाचल परदेश की कंडिडेट है वही इन वेकेंशी के लिए इलिजिबल है बाहर के कंडिडेट है वो इसका अप्लाइग किसी भी एंगल से नहीं कर सकते ठीक है अगली वेकेंशी स्टाफ नर्स की है 169 वेकेंशी है प्लस टू जीनम वाले जो है इसके अंदर डिप्लोमा जिसने कर रहा है वो इलिजिबल है बीसी नर्सिंग भी इलिजिबल है हिमाचल परदेश का रजिस्टेशन है नर्सिंग का वो होना चाहिए ठीक है वही कंडिशन है प्लस टू आप लोगों की हिमाच हिमाचल परदेश के किसी स्कूल से होनी चाहिए ठीक है और दूसरी चीज़ अगर हिमाचल परदेश के अंदर स्कूल नहीं है तो आपके पास हिमाचल परदेश का lifespan certificate होना चाहिए यह condition थी इसी के नदर female health worker की भी यही 60 vacancy है ठीक है condition यहाँ पर आप लोग देख सकते हो और laboratory technician की भी 36 vacancy है BSC medical laboratory technician BMLT ठीक है यह courses होने चाहिए और paramedical course जो हिमाचल परदेश का है उससे register होना चाहिए वही same condition plus two आप लोगों की हिमाचल परदेश की किसी स्कूल से होनी चाहिए और या फिर आप लोगों की पास हिमाचल परदेश का domain अगर आप लोगों का स्कूल हिमाचल परदेश के अंदर नहीं है ठीक है तो यह condition थी आप फोर्म अपलाई यहां से आप लोग कर सकते हो बाकि क्या कुछ detail के साथ आप लोग यह पीडियाफ अपने हरियाना नर्सिंग स्टूडेंट के अंदर गुरूप के अंदर डाल रखी है वाटसप और टेलिग्राम गुरूप गुरूप को आप लोग जोइन भी कर सकते हो फीस मातर 500 रुपए 200 रुपए यहां पर कंडिशन के रेकोर्डिंग देर की आप लोग देख सकते हो और क्यों क्वेरी होती है तो इस नंबर पर आप कोंटक्ट कर सकते हो ठीक है अभी के लिए तना ही धन्यवाद